आज हम देखते हैं इस तरीके के day-night sensor होते हैं, यह waterproof होते हैं, आप इसे उपर की तरफ, पोल के उपर कहीं लगा सकते हैं, जैसे इस पर अंधेरे detect होगा, यह यह बल्ब, यह देखते हैं, यह जैसे अंधेर, अभी हमने इसके connection कर रखें, पहले connection समझ लेते हैं, कैसे करने, इ राइट वाला common neutral है, तो neutral से हमने common neutral उठा लिया, और जो यह black वाला wire है, इस पर हमने face दे रखा है, तो यह दो जो green wire आ रहा है, हमारे पास line से आ रहे हैं, उसमें से हमने white को common रखा है, white पे common wire जोड़ दिया है, और red को जो है, फेस किया और black पे face किया, इस तरीके से connection होता ह है, और उसके बाद हम देखते हैं, अभी रोश्की है, तो यह अंधेरे में, यह कोई bulb नहीं जल रहा है, अभी हम इसके पीछे अंधेरा कर देते हैं, जैसे हमने इसके उपर अंधेरा किया, यह देखेंगे आप यह इधर बल्ब जलने लग गया, मतलब रात को जब इसके अंधेरा यह सेंस करेगा डिवाइस, यह बल्ब जलने लग जाएगा, अभी जैसे वापस से रोश्नी हुई, थोड़ी देर में यह रोश्नी डिटेक करेगा, और यह बल्ब बंद हो जाएगा, इसे डे टू नाइट सेंसर भी बोलते हैं, मतलब डस्क टू डाउन सेंसर भ जला देता है, और सुबह रोश्नी होने पर बल्ब को बंद कर देता है,